है आपका Gyapan Academy की इस बहुत ही शानदार Economics के ऑब्जेक्टिव में। अगर बाबू आप लोग मैराथन देख लिए हैं, यानी कि पूरा एक ही वीडियो में पूरा किताब हम पूरा कंटेंट अपलोड कर चुके हैं, अगर उसको देख लिए ना तो इसमें जितना क्वेश्चन है उसमें मेरी गारंटी है कि आप सब क्वेश्चन सही करेंगे। अगर नहीं देखें तो प्लीज़ जा करके एक बार देखिए, हम आपकी तैयारी के लिए कह रहे हैं। उसके बाद से ये ऑब्जेक्टिव लगाइएगा, आपको दिल को सुकून मिलेगा और सब क्वेश्चन सही होगा। यहाँ देखिए, यहाँ क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है, तो बताइए भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। आपको पता होना चाहिए कि भारत जो देश है यहाँ पे कौन सी मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिश्रित मतलब यानी कि यहाँ पे संपत्ति पर अधिकार आपका भी होता है, एक इंसान का भी होता है, और प्लस सरकार भी उस संपत्ति पर अधिकार रखती है। तो जहाँ दोनों का अधिकार हो उसे मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। निम्नलिखित में से किसको प्राथमिक क्षेत्र में रखा गया है? कृषि को प्राथमिक क्षेत्र में रखा गया है, उद्योग को द्वितीय में और सेवा को तृतीय क्षेत्र में रखा गया है। तो ये वाला कृषि प्राथमिक क्षेत्र हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत में योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को हुआ था, ठीक है, ये याद रखेंगे आप लोग। पूरा का पूरा डेटा यहाँ लिख लिए हैं और इसको बढ़िया से एक बार समझ लीजिए। योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को हुआ था। इसे फिर योजना आयोग का नाम बदल करके 2015 में नीति आयोग रख दिया गया और इसके अध्यक्ष या फिर योजना आयोग हो या फिर नीति आयोग, दोनों के अध्यक्ष किसे माना जाता है? प्रधानमंत्री को माना जाता है। लेकिन वही बात करें पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई थी? अब जितना भी इलेक्शन वगैरह होता है तो पंचवर्षीय 5 साल का होता है कि नहीं, तो पंचवर्षीय योजना की शुरुआत 51 से लेकर 56 तक हुआ था, ये आप याद रखेंगे। प्रथम पंचवर्षीय योजना पूछ देता है कब से कब तक, तो 51 से 56 तक। ये देखिए 50 में योजना आयोग, योजना आयोग का काम क्या होता है कि वो योजना बनाए, प्लानिंग करे कि थोड़ा सा 5 साल में हमारा देश कितना डेवलप कर रहा है, इसी के लिए पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की है योजना आयोग। अब इस 5 वर्ष में कितना विकास हो रहा है इसको चेक करने के लिए राष्ट्रीय विकास परिषद, यहाँ देखिए तो माने हमारा राष्ट्र कितना विकास कर रहा है इसको चेक करने के लिए 1952 में 6 अगस्त 1952 में ये राष्ट्रीय विकास परिषद बनाया गया, जिसके पदेन अध्यक्ष हर राज्य के मुख्यमंत्री अपने अपने राज्य में विकास को चेक करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ अगला क्वेश्चन, ये तो 4 बार क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पे एक बार हम लिखे 2019 में ये पूछा गया। वैसे यहाँ पे जवाहर रोजगार योजना कब लागू हुआ, तो ये नहीं होगा, 1989 के करीब ये लागू हुआ था, तो यहाँ पे हो जाएगा 1989 यानी कि ये वाला 1989। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था, तो 52 में हुआ था। देखिए 50 में योजना आयोग, क्लियर, 51 से शुरू हुआ था पंचवर्षीय योजना, और ये कितना डेवलप कर रहा है वो 52 में चेक किया जाता है विकास के बारे में। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन को बड़ी शानदार तरीके से देखिएगा। योजना आयोग को भंग करने के बाद कौन सा आयोग, नीति आयोग को लगाया गया था।
नोबेल पुरस्कार से सम्मानित कौन से बांग्लादेशी अर्थशास्त्री है? तो प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, याद रखिएगा प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, जिनको स्वयं सहायता समूह वगैरह बनाने के लिए, सहकारिता के लिए मतलब इनको अवार्ड मिला था नोबेल पुरस्कार, जो बांग्लादेश के थे। यहाँ देखिए किसने कहा था बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं, ये भी क्वेश्चन 2019 में पूछा गया है। तो ये एपीजे अब्दुल कलाम बोले थे। देखिए आप थोड़ा देर के लिए सोचिए कि कितने महान व्यक्ति, इन्होंने कहा है कि देखो तुम चाहते हो ना कि भारत बहुत आगे हो जाए तो पहले बिहार को आगे करो, क्योंकि बिहार में टैलेंट छिपा हुआ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला 9 नंबर क्वेश्चन है, जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है, ठीक है, वो विकसित देश कहलाता है। ठीक है, ये याद रखेंगे। अगला है कि भारत में नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? 2015 में नीति आयोग, योजना आयोग का नाम बदल के नीति आयोग रख दिया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा पिछड़ा राज्य है? बिहार एक पिछड़ा राज्य है, जिसमें आपको याद होना चाहिए कि बीमारू में सब आ जाता है। बीमारू में क्या आ जाता है? सब आ जाता है। यहाँ लिखिएगा ना बीमारू, ठीक है, ऐसे लिख दिए तो बी से बिहार, एम से हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश भी हो जाएगा, और रू से हो जाएगा, आर से राजस्थान, यू से उत्तर प्रदेश हो जाएगा। ठीक है, अगला यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? तो ये होते हैं प्रधानमंत्री। और यही बात करें, चाहे नीति आयोग की भी बात करें, ठीक है, तो ये भी प्रधानमंत्री। लेकिन बात करें राष्ट्रीय विकास परिषद का तो मुख्यमंत्री होते हैं। आप टिक करते रहिए, देखिए अगर वीडियो देखे हैं तो देन एंड there यहाँ टिक करेंगे। ठीक है, किस क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र कहते हैं? भाई सेवा क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र कहते हैं। कमेंट फटाफट कीजिएगा ना बाबू, आपको याद हो जाएगा, क्योंकि देखिए आपका अब एसएसटी कंप्लीट है, अब मैथमेटिक्स और हाँ एक संपूर्ण हिंदी ग्रामर टेंथ और ट्वेल्थ दोनों विद्यार्थियों के लिए है, यानी कि एक भी ग्रामर नहीं छूटेगा। लगभग डेढ़ से एक से डेढ़ घंटा का वो वीडियो होगा, या दो घंटा भी जा सकता है मे बी। ठीक है, अगर आप देख लेते हैं ना तो मान लीजिए हिंदी 100 नंबर का है और 40 से 45 नंबर ग्रामर रहता है, तो उससे आपका पूरा ग्रामर रहेगा। यहाँ देखिए किस क्षेत्र को द्वितीय क्षेत्र कहा जाता है? वही उद्योग को द्वितीय क्षेत्र कहते हैं। ठीक है, भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था, ये बारह में ही पूछा गया, हम बता चुके हैं आपको। अर्थव्यवस्था कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के अर्थव्यवस्था होते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश विकसित अर्थव्यवस्था का उदाहरण है? अमेरिका विकसित है, अब भारत ना विकासशील है। अब कहिएगा सर विकसित और विकासशील में क्या अंतर है? देखिए जो देश आगे बढ़ चुका है, अमीर हो चुका है, ठीक है, उसे कहते हैं विकसित। और जो अमीर होने की कोशिश कर रहा है उसे कहते हैं भाई विकासशील है, माने क्या हो रहा है, अभी लाइन में लगा है अमीर होने के लिए। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि बिहार में जीवनयापन का मुख्य साधन, तो भाई खेती पर बिहार का डिपेंड है, ठीक है। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा देश में एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है? भारत में है मिश्रित अर्थव्यवस्था, ठीक है। अगला, निम्नलिखित में से किस राज्य को पिछड़ा राज्य कहते हैं? अपना प्यारा बिहार ही जो पिछड़ा राज्य हो जाएगा कि नहीं। निम्नलिखित में से समाजवादी अर्थव्यवस्था चीन हो जाएगा, जापान हो जाएगा, रूस हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा चीन नहीं है तो यहाँ पे रूस हो जाएगा। यहाँ मिश्रित अर्थव्यवस्था। अब कहेगा सर मिश्रित अर्थव्यवस्था मतलब, सॉरी मिश्रित बोले समाजवादी अर्थव्यवस्था। समाजवादी अर्थव्यवस्था में जो भी संपत्ति होती है देश में वो खुद समाज या सरकार की होती है, लेकिन भारत में जो संपत्ति है वो सरकार की भी है और एक इंसान का भी उस पर अधिकार है, ठीक है। मान लीजिए आपके घर पर आपका भी अधिकार है और सरकार का भी है, सरकार भी चाहेगी तो वहाँ कुछ बनवा सकती है, हाँ, लेकिन सरकार बनवाएगी तो आपको उसके मुआवजे के रूप में कुछ ना कुछ देगी। निम्नलिखित में से कौन आर्थिक क्रिया नहीं है? तो ये बेरोजगारी कोई काम थोड़े है, ठीक है, ये तो बेरोजगारी एक भुखमरी आ जाती है, पैसा नहीं कमाओगे तो। आर्थिक समृद्धि का संबंध है, तो आर्थिक समृद्धि का संबंध यहाँ पे हो जाएगा अल्पकालीन से है, दीर्घकालीन से है, दोनों से हो जाएगा आर्थिक समृद्धि। बिहार एक राज्य है, बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है, भारत एक कृषि प्रधान देश है। गरीबी एक कैंसर है, तो कुजनेट बोले हैं, याद रखिएगा, अर्थशास्त्री कुजनेट ये बोले हैं कि पता है गरीबी एक कैंसर रोग की तरह है, छोड़ती ही नहीं है कभी, हमेशा पास में पीछा रहती है। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, आप बताइए इससे पहले पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के उन्नीस सौ छप्पन पाँच साल तक चला, ठीक। उसके बाद से बारहवीं का याद रखिएगा, एक मिनट, उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है। उसके बाद बारहवीं का ट्रिक याद रखिएगा, बारहवीं का 2012 से चला था, 2012 से लेकर के और 2017 तक, तो ये तो याद हो गया, बारहवीं बारह से शुरू हुआ। अब इसके पहले वाला ग्यारहवीं शुरू हुआ होगा सिंपल, तो इससे पहले वाला 2007 से लेकर के 2012 तक 11 नंबर, 2012 से 17 तक 12 नंबर हो गया बारहवीं पंचवर्षीय। तो आपसे ग्यारहवीं पूछा है तो ये वाला डी आंसर हो जाएगा। चलिए, डेबिट कार्ड का संबंध है बैंकिंग प्रणाली से है, ठीक है। योजना आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। एक अर्थव्यवस्था का सृजन होता है, एक अर्थव्यवस्था का सृजन इन सभी से होता है। कैसे? अब बताइए, अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है? किसी भी तरीके से आप पैसा कमाते हैं तो भाई प्राकृतिक साधनों से का उपयोग भी करके पैसा कमा सकते हैं, भौतिक साधन और मानव द्वारा बनाए गए चीज़ों से भी पैसा कमा सकते हैं। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को प्राथमिक क्षेत्र कहते हैं? कृषि क्षेत्र को प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र को सेवा क्षेत्र, तो यहाँ पे कृषि क्षेत्र हो जाए, द्वितीय क्षेत्र को सॉरी उद्योग क्षेत्र कहते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन को भी गौर से देख लेते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का मुख्य आर्थिक उद्देश्य क्या था? अरे यहाँ पे तीव्र आर्थिक विकास, सब कोई चाहता था कि आज़ादी होने के बाद भारत में क्या मकसद है, भाई भारत को और आगे बढ़ाया जाए, तो जल्दी से आगे बढ़ाया जाए, उत्पादन रोजगार सबको दिया जाए, ठीक है, निर्धनता निवारण, ठीक है, माने कि जो गरीब लोग हैं इसका उपाय कोई ना कोई किया जाए, ठीक है, गरीबी को हटाया जाए, गरीबों को नहीं, तो ये उपयुक्त सभी हो जाएगा, सभी जरूरी है। भारत में योजना आयोग के पर, बाप रे कितना बार रिपीट, अच्छा यहाँ भारत में योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष, तो भाई उस समय प्रधानमंत्री पहले बार में कौन थे 1950 के करीब में, आप बताइए तो हो जाएंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, तो वही हो जाएंगे। आर्थिक संरचना का एक मुख्य अंग है यातायात और संचार, इससे भी बहुत फायदा है। बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन का मुख्य कारण क्या है? जनसंख्या का तीव्र वृद्धि, आगे भी देख लेते हैं, कृषि पर अत्यधिक जनभार, और ये हो जाएगा बाढ़ और सूखा, ये भी है, तो ये हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन, आर्थिक विकास का उद्देश्य क्या है? तो आर्थिक विकास का उद्देश्य है जीवन उप-, जीवन को उपार्जन। इसका मतलब होता है कि आर्थिक विकास का एक ही कोनो मकसद है। अच्छा, देश के विकास का कित-, क्या मकसद हो सकता है कि भाई सही से यहाँ जीवन चले, सही से लोग अपना भरण पोषण करें, अपना परिवार चलाए, तो इसी को जीवन उपार्जन कहते हैं। भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना इक्यावन से छप्पन आपको बताए ही थे, ठीक है। योजना बना दिया गया कि भाई अगले साल से, तो पचास में योजना आयोग बन गया, योजना बना दिया, और इक्यावन से लागू हो गया कि अगले साल से भाई पाँच पाँच साल पर हम लोग काम को देखेंगे। एक समाजवादी अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक बल लोक कल्याण पर दिया जाता है। समाजवादी अर्थव्यवस्था में एक ही वो काम होता है कि भाई किसी तरह समाज का कल्याण हो, लोक का कल्याण हो, ठीक है। आर्थिक विकास की माप के लिए सबसे उपयुक्त सूचकांक प्रति व्यक्ति आय। अगर अच्छा से इंसान की कमाई धमाई मापना हो, पूरे देश कितना डेवलप है, तो प्रत्येक व्यक्ति की कमाई को जोड़ दीजिए, प्रति व्यक्ति आय इसको बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक क्षेत्र है? कृषि होगा तो कृषि मार लेंगे, प्राथमिक क्षेत्र में आएगा। <clears throat> पशुपालन एवं मत्स्य पालन ये प्राथमिक क्षेत्र से, देखिए आप ये पशुपालन वगैरह बताए थे ना कि पशुपालन कोई कंपनी नहीं है, आपने कभी ये सुना है कि वोडाफोन की भैंस ले लो? ऐसा तो नहीं होता है ना। तो ये सब जितने भी गॉड द्वारा चीज़ें बनाई जाती हैं वो प्राथमिक क्षेत्र में आता है, जो इंसान द्वारा बनाया जाता है वो द्वितीय क्षेत्र में आता है। और नौकरी हो गया जिसको इसे सेवा क्षेत्र में कहते हैं, या बैंकिंग सेक्टर भी सेवा क्षेत्र में आएगा, क्योंकि बैंक वाले के पास जाइएगा और पैसा जमा कीजिएगा ना तो क्या करता है, पैसा दस हज़ार रुपये दीजिए तो बैंक को उठा के दे देगा, ऐसा तो नहीं करेगा, वो सिर्फ आपको सेवा देता है वहाँ के ऑफिसर लोग। तो ये पूछा है मत्स्य पालन गॉड ने बनाया है, प्राथमिक क्षेत्र में आ जाएगा। अगर आप मैराथन वीडियो नहीं देखे वो देख करके तब आप टिक मारिए, पूरा का पूरा सही होगा। और वैसे आप कमेंट में बताइएगा कि आप कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं।
निम्नलिखित में से कौन सामाजिक संरचना का अंग है? तो भाई सामाजिक संरचना में शिक्षा और प्रशिक्षण ये समाज में जरूरत है, स्वास्थ्य जरूरत है, घर भी जरूरत है, आवास, तो ये सब जरूरत है ना, ये भी सब अंग है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या कह रहा है। चालीस नंबर, अर्ध अर्ध विकसित देशों की कार्यशील जनसंख्या का अधिकांश भाग संलग्न है प्राथमिक क्षेत्रों से है। क्या क्यों बाबू? सभी जनसंख्या लगभग लगभग अर्ध जनसंख्या की बात करें जो देश विकसित नहीं है, माने अर्ध आधा विकसित है, वो क्यों नहीं विकसित है? क्योंकि वो लोग खेती पर डिपेंड है। अगर वो व्यापार करते ना, पता है कौन देश खूब आगे है? जिस देश में उद्योग है, उद्योग माने व्यापार है, और दूसरा जिस देश में क्या है, सेवा है। सेवा का मतलब होता है कि जैसे क्या बोलते हैं, नौकरी वगैरह लोग ज़्यादा कर रहे हैं, ये सब चीज़ें आगे है। प्राथमिक क्षेत्र वाले विकास नहीं, आधे विकास किए हैं। <clears throat> मानव विकास सूचकांक का आविष्कार महबूब उल हक ने किया था। महबूबा के आने से मानव विकास कर गया, मतलब मानव आगे बढ़ गया। यहाँ देखिए पूरा का पूरा यहाँ लिख दिए कि मानव विकास सूचकांक का निर्माण उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था, महबूब उल हक। और किस संस्था द्वारा ये कराए थे? कोनो ऑफिस में ना बैठ के कराए होंगे, तो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा देश के विकास को मापने के लिए पाकिस्तान के अर्थशास्त्री महबूब उल हक ने 1990 में मानव विकास सूचकांक का निर्माण किया। ये पाकिस्तान के थे। झारखंड कब अलग हुआ था? तो झारखंड 2000 में अलग हुआ था। पंद्रह, यहाँ देखिए भारत का पहला मानव विकास रिपोर्ट कब जारी किया गया था? भारत का 2002 में जारी किया गया था, ये याद रखेंगे। भारत का कब? 2002 में। मानव विकास सूचकांक में मानव भाई विकास कर रहा है ना, तो सभी देशों में अगर बात करें तो भारत 126 नंबर पर है, आगे आगे नहीं है, बहुत पीछे है बाबू, ठीक है। भारत कितना नंबर? एक सौ। नॉर्वे जो है ना, नॉर्वे, नॉर्वे सबसे ज़्यादा विकास कर किया है, तो नॉर्वे एक नंबर पे है, लेकिन विकास के मामले में भारत 126 नंबर पर है। लेकिन हाँ, जनसंख्या के मामले में ना भारत एक नंबर पे है। प्रोडक्शन बहुत अच्छा, बहुत प्यार मोहब्बत है भाई। 2011 में जनसंख्या के अनुसार बिहार में कुल कितने प्रतिशत साक्षर लोग हैं? तो लगभग लगभग साठ पॉइंट नौ छः, पहले चारों ऑप्शन देख लो। यहाँ पे देखो लगभग लगभग ये ऑप्शन भले इतना डीपली दे दिए हैं, लेकिन ये देखिए तिरसठ पॉइंट कुछ कुछ दे देता है, कहीं सात तीन देता है, कहीं आठ दो देता है, तो बस आप याद रखेंगे तिरसठ पॉइंट कुछ, ठीक है। इतना लोग पढ़े लिखे लोग इतना प्रतिशत। सी एस ओ केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ने बिहार का वर्तमान विकास दर कितना बताया है? तो बिहार का विकास दर ग्यारह पॉइंट जीरो तीन, ठीक है। और इससे थोड़ा सा ज़्यादा ग्यारह पॉइंट जीरो पाँच किसका है, ये आप कमेंट में बताइए अगर वीडियो देखे हैं तो, पीछे वाला जो वीडियो अपलोड हुआ है। गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले शहरी लोगों का कितना कैलोरी मात्रा होती है? तो इक्कीस सौ कैलोरी होता है, ठीक है।
नरेगा में मजदूरों को कितने दिनों के लिए काम दिया जाता है? सौ दिनों के लिए काम दिया जाता है। ये सरकार द्वारा बेरोजगारी को देखते हुए सरकार अपने तरफ से उन्होंने क्या किया है, गरीबों को नौकरी देने की कोशिश की है। चलिए, किस देश की अर्थव्यवस्था विकसित अर्थव्यवस्था है? तो ये तो है नहीं, यहाँ भी नहीं है, ये सब विकसित नहीं है। ब्रिटेन खुद अमीर है, अमीर को विकसित कहते हैं और जो गरीब से अमीर बनता है उसे विकासशील कहते हैं। भूमि की पारिश्रमिक उसकी आय के रूप में क्या प्रकट करता है? तो उसकी देखो यहाँ पे भूमि अगर है, भूमि का पारिश्रमिक मजदूरी होता है। आप किसी भूमि माने किसी भी जमीन पर जा करके आप आ, क्या बोलते हैं, नौकरी कर रहे हैं तो उसे पारिश्रमिक ही कहते हैं, उसे मजदूरी ही कहते हैं। दूसरे के यहाँ काम करना मजदूरी कहलाता है। बिहार में सकल घरेलू या कुल घरेलू उत्पाद जीडीपी की बात कर रहा है, जीडीपी कितना प्रतिशत है तो ये भी बात कर दे तो ग्यारह पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत जीडीपी आएगा। अब बात करते हैं सीएसओ के अनुसार ही जीडीपी ग्यारह पॉइंट तीन परसेंट है। ठीक है, सीएसओ की स्थापना कब हुई थी? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना दो मई उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। ये याद रखिएगा, इक्यावन, सी एस ओ इक्यावन, केंद्र वाला इक्यावन। बीमारू राज्य कौन नहीं है? तो भाई यहाँ पे कर्नाटक नहीं है, बाकी सब बीमारू में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ बीमारू वाला भी लिख दिए, बी से बिहार, एम से मध्य प्रदेश, आर से राजस्थान, यू से उत्तर प्रदेश, लेकिन कर्नाटक नहीं है तो कर्नाटक में मार देना। ठीक, अगला क्वेश्चन, बिहार का प्रति व्यक्ति आय बहुत ही न्यूनतम है। कैसा है? बहुत ही न्यूनतम है। ठीक है, और बिहार में अगर बात करें कि सभी जिलों में अमीर थोड़ा सा पैसा वाला जिला कौन है, तो पटना का प्रति व्यक्ति आय काफी अधिक है। बिहार के किस जिले में प्रति व्यक्ति आय अधिक है? पटना। ठीक है, बिहार में सबसे कम प्रति व्यक्ति आय शिवहर का है। भाई सबसे गरीब जिला है शिवहर, ठीक है, सबसे छोटा भी है शिवहर और शेखपुरा दोनों छोटा है। भारत में किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? तो पूरे भारत की बात करें, वो बिहार की बात, तो गोवा का प्रति व्यक्ति आय अधिक है, राज्य में है। लेकिन सभी राज्य और केंद्र शासित नौ गो केंद्र शासित सबको मिला दिया जाए तो चंडीगढ़ का प्रति व्यक्ति आय अधिक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा, गोवा सिर्फ राज्य की बात किया है। ठीक है, 2008-9 के अनुसार भारत का प्रति व्यक्ति आय कितना है? पच्चीस हजार नौ सौ चौरानवे भारत का प्रति व्यक्ति आय है। हम फटाफट बता रहे हैं आपको, ऑप्शन को एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, थोड़ा यहाँ समझिए। बिहार का प्रति व्यक्ति आय 2005 और 6 की बात करें तो 6,610 है, लेकिन यहाँ पे सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय पूरे भारत में चंडीगढ़ का है सत्तर हजार तीन सौ इकसठ। ठीक है, यहाँ देखिए बिहार का, बिहार की आय में सर्वाधिक योगदान किसका है भाई? कृषि का है, खेती का ही है, इसी से हम लोग कम, कमाई होता है, ज़्यादा नहीं है। यहाँ देखिए बिहार राज्य में गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले लोग इकतालीस परसेंट बाबू, इकतालीस पॉइंट चार परसेंट लोग गरीब हैं, ठीक है। बिहार राज्य में कितनी प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर आधारित है? छियासी परसेंट। बाप रे बाप, इतना लोग खेती पर आधारित है, बताओ। गरीबी के कुचक्र को किसने परिभाषित किया? कुजनेट ने किया था, लेकिन यहाँ नहीं है, सॉरी, यहाँ पे गरीबी एक कैंसर है वो बोले हैं, ये रेगनर नक्स, ठीक है, ये बोले हैं। हाँ, भारत की वित्तीय वर्ष सब छोड़िए, एक बात बताइए, जब भी आपका एग्जाम होता है तो देखिएगा अधिकतर मार्च अप्रैल में होता है, मतलब एक साल का सेशन शुरू होता है। देखो साल की शुरुआत कहते हैं कि जनवरी से साल शुरू हो रहा है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। हम लोग का हमेशा साल का या क्लास का शुरुआत देखिए ये तो मार्च में शुरू होगा, नहीं तो अप्रैल में शुरू होगा, एक साल तक चलेगा। तो भारत की वित्तीय वर्ष भी वही कंडीशन है, एक अप्रैल से लेके अगला साल इकतीस मार्च तक चलता है, ठीक है। राष्ट्रीय आय का सृजन किससे होता है? तो राष्ट्रीय आय सबसे ज़्यादा किससे बढ़ता है? उत्पादन से, यानी फैक्ट्री वगैरह से ज़्यादा बढ़ता है। कोई भी व्यापार और क्या बोलते हैं खेती से उतना नहीं बढ़ पाता है। राष्ट्रीय आय निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आपको पता होना चाहिए कि राष्ट्रीय आय पूरे राष्ट्र का आय सिर्फ व्यापार, सिर्फ नौकरी करने से पैसा का कमाई नहीं होता है। उपभोग एवं जीवन के सुधार, बेरोजगारी एवं गरीबी का उन्मूलन भी करता है, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होता है। तो ये इनमें से सभी आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय आय का क्या अर्थ है? तो यहाँ पे देखिए तो सरकार की आय, परिवार की आय, सर्व उपक्रमों की आय और उत्पादक एवं साधनों की आय। तो इनमें से क्या हो जाएगा? तो परिवार की आय सर्वाधिक, सार्वजनिक उपक्रमों की आय हो जाएगा, उत्पादन के साधनों की आय। इसमें से डी नंबर का आंसर आपका हो जाना चाहिए, सार्वजनिक उपक्रमों की आय होना चाहिए, इसी को राष्ट्रीय आय कहते हैं, ठीक है। अब देखिए भारत में राष्ट्रीय आय की गणना कब हुआ? तो भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की शुरुआत कब हुई थी? ये वाला, सॉरी, इक्यावन बावन वाला हो जाएगा, लेकिन राष्ट्रीय आय की गणना आपको पचास इक्यावन से शुरू हुआ था योजना आयोग, तो ये इक्यावन से शुरू हो जाएगा आपको राष्ट्रीय आय की गणना। अब यहाँ देखिए भारत का राष्ट्रीय आय सर्वप्रथम अनुमान लगाया, तो ये तो सबको पता है कि दादा भाई नौरोजी ने सबसे पहले भारत में राष्ट्रीय आय की गणना का अनुमान लगाया और इन्होंने बताया कि भारत का राष्ट्रीय आय पता है कितना है? बीस रुपया प्रति व्यक्ति आया। बाप रे, इतना कम बताएं। और दादा भाई नौरोजी जो बुढ़ऊ हैं बहुत ज्ञानी थे और सबसे पहले अठारह सौ अड़सठ में इन्होंने राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। अब बात करते हैं यहाँ क्वेश्चन नंबर बीस एक और है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना के लिए सामान्य प्रमाणित सत्य है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ज़्यादा करता है सी एस ओ, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सी एस ओ इक्यावन में हुआ था, ठीक है, ये याद रखिएगा। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे, यहाँ पे लिख भी दिए हैं सी एस ओ की स्थापना, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं विश्व आर्थिक, विश्व आर्थिक मंदी यहाँ पे कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ तैंतीस के बीच में हुई थी, ये तो पता है सबको। और ये सभी सब्जेक्ट में लगभग लगभग दिया है हिस्ट्री ज्योग्राफी में। दादा भाई नौरोजी जो थे ये तो जानते हैं कि प्रति व्यक्ति आय सबसे पहले अठारह सौ अड़सठ में दिए थे, लेकिन कितना रुपया दिए थे? तो इन्होंने बीस रुपया बताया है। कितना रुपया बताया है? बीस रुपया बताया है। देखिए अब बीच बीच में आपको सेशन को शेयर करने के लिए और लाइक करने के लिए बाबू नहीं करें तो ऐसा नहीं कि आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, ठीक है, प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ देखिए दादा भाई नौरोजी सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगा है? उन्नीस सौ अड़सठ में लगाए हैं, ठीक है। Poverty and on British rule in India, धन के बहिर्गमन का सिद्धांत, ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने दिया था, ठीक है, कि माने यहाँ पे सभी धन अंग्रेज ढो के लेके जा रहे हैं, poverty of on British rule in India. आय और उपभोग में के अंतर को क्या कहते हैं? बचत कहते हैं। मान लीजिए आय का मतलब कमाई, आप कुछ कमा लिए और उसमें से उपभोग माने हो गया खर्चा, तो आप खर्च कर देते, तो कमाई में से खर्चा को जब निकाल देंगे, <clears throat> दस रुपया कमाए हैं और चार रुपया खर्च हो गया, तो क्या बचा? बचा ना, तो क्या बचा? तो बचत कहते हैं उसे, जो बचता है उसे बचत कहेंगे। नए आंकड़ों के अनुसार अमेरिका का प्रति व्यक्ति आय डॉलर में आकर छियालीस हजार चालीस डॉलर है, लेकिन वही देखो हम लोग का प्रति व्यक्ति आय मात्र नौ सौ पचास डॉलर है, ठीक है। अब कहाँ छियालीस हजार चालीस डॉलर है, तो भाई प्रति व्यक्ति आय में इतना आ गया तो डेवलप होगा नहीं, इसीलिए तो अमेरिका विकसित है और हम लोग विकासशील है। अगला है यहाँ पे क्वेश्चन कि प्रति व्यक्ति आय का आशय क्या है? प्रति व्यक्ति आय का है औसत आय। प्रति व्यक्ति आय का मतलब क्या होता है? एवरेज आय निकालना, सबका आय निकालना प्रति व्यक्ति आय कहलाता है। राष्ट्रीय आय जाना जाता है, भाई किससे जाना जाता है? तो यहाँ पे राष्ट्रीय आय निकलता है उपभोक्ता गणना, सॉरी उत्पादन गणना से, आय की गणना से, व्यवसायिक गणना से। तो इस सबसे पैसा कमाई होता है ना, तब ना राष्ट्रीय आय, पूरे राष्ट्र का आय निकलता है। समावेशी आर्थिक विकास क्या है? ठीक है, जहाँ पे सबका विकास हो, संतुलित विकास, समाज के गरीब वर्गों का विकास, समाज के पिछड़े वर्गों का, सबका विकास, समावेशी विकास, समावेशी सबका समान विकास, समाज में सभी वर्गों का विकास समावेशी विकास कहलाता है। राष्ट्रीय आय के सूचकांक में वृद्धि होने से लोगों के विकास में वृद्धि होती है, तो आर्थिक विकास होता है। इसे क्या कहते हैं? आर्थिक विकास कहते हैं।
अगला क्वेश्चन, आधुनिक युग की प्रगति का श्रेय, तो सुनिए ध्यान से, आप देखे हैं पहले, बहुत पहले ना बोलेरो गाड़ी चलती थी, अभी भी चलती है, और बोलेरो से पहले मार्शल चलती थी। तो धीरे धीरे युग परिवर्तन हुआ ना, तो पहले मार्शल ने कहा था कि भाई आधुनिक विकास जो है ना, इसका श्रेय किसको जाता है, मुद्रा को जाता है। पैसा नहीं रहता तो इतना देश विकास नहीं करता, ये मार्शल ने कहा है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए एक और चीज़ बोले हैं बेचारे, मार्शल ने कहा है कि आधुनिक युग की प्रगति का श्रेय मुद्रा है। एक और बात बोले हैं कि मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर समस्त अर्थ विज्ञान चक्कर लगाता है, पूरा विज्ञान ही चक्कर लगाता है भाई, पैसा नहीं रहता तो कुछ नहीं होता। और एपीजे अब्दुल कलाम ने एक बहुत बड़ी बात कह दी है कि बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है। यहाँ देखिए मुद्रा वाला क्वेश्चन देख लें, मुद्रा का प्राथमिक कार्य क्या है? तो मुद्रा का प्राथमिक कार्य माध्यम, विनिमय का माध्यम, विनिमय माने लेन देन का सबसे अच्छा साधन मुद्रा माना जाता है, ठीक है। मुद्रा का कार्य क्या होता है? मुद्रा के चार कार्य है, मुद्रा के है चार काम महान, माध्यम, मापन, संचय, भुगतान। क्या क्या? माध्यम, मापन, अब यहाँ संचय और यहाँ संचय हो गया और एक हो गया भुगतान। तो ये सभी कार्य हो जाएगा, इनमें से सभी आपका आंसर हो जाएगा, ये वाला आपका आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा पेन बदल लें, थोड़ा हम भी कलरफुल होके मजा लेते हैं। देखो हाँ बहुत अच्छा लग रहा है। इनमें से कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? तो देखते हैं, माध्यम भी है, मापन भी है, भुगतान भी है, अरे लेखन पैसा का कार्य नहीं है भाई। यहाँ देखिए बांग्लादेश की मुद्रा, बांग्लादेश की राजधानी ढाका, वहां चलता है टाका, टाका बढ़ गया बांग्लादेश में, ठीक है। तो बांग्लादेश की मुद्रा को टाका कहते हैं, यहाँ पे लिख दिया टक्का लिखा है, टाका होता है। अब सभी देश की मुद्रा यहाँ याद थोड़ा सा कर ले। भारत, इसके पड़ोसी पाकिस्तान और नेपाल, इसमें पैसा को रुपया कहा जाता है। अमेरिका और सिंगापुर में डॉलर कहा जाता है, रूस में रूबल कहा जाता है। इंग्लैंड इतना भिखारी हम लोगों को बना दिया कि एको पाउंड कुछ नहीं बचा, तो इसमें पाउंड बोला जाता है। स्वीडन, स्वीडन जहाँ है उसमें क्रोना बोला जाता है पैसा को। यहाँ देखिए उसके बाद से बात करें इराक में दिनार और ईरान में रियाल होता है, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हैं। अब देखिए अगर यहाँ पे अगर डाउट हो जा रहा है इराक ईरान में, तो देखिए ईरा ईरा तो दोनों में है, यहाँ पे पहले क है और यहाँ क के बाद न न होता है, उसी तरह र के बाद न ल होता है, ऐसा समझे कि नहीं। तो यही क वाला यानी कर लिखिएगा और यहाँ पे नल लिख लीजिएगा, कुछ बैठ जाएगा, तो ये आपको याद हो जाएगा इस छोटे से ट्रिक से। <clears throat> इनमें से कौन सा मुद्रा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में प्रचलित है? तो अमेरिका में डॉलर चलता है, ठीक है। अमेरिका और सिंगापुर में क्या चलता है? डॉलर चलता है। वस्तु विनिमय की मुख्य कठिनाइयाँ क्या है? वस्तु विनिमय माने एक वस्तु लेकर के उसके बदले में दूसरा वस्तु लिया जाता है, तो इसमें कठिनाई क्या होता है? तो देखिए दोहरा संयोग का अभाव हो जाता है। मान लीजिए कि वस्तु एक वस्तु दे के दूसरा वस्तु लेना है, तो आप अगर आपको कुछ चाहिए आप इसको वस्तु दे रहे हैं, तो मान लीजिए कि जो वस्तु इसको दे रहे हैं इस व्यक्ति को, अगर वो चीज़ इसको नहीं चाहिए था तब अगर इसको नहीं चाहिए तो दोबारा दूसरा वस्तु देवे नहीं करेगा, ऐसा होता है। तो, तो ये सब चीज़ें होता है कि दोहरा संयोग नहीं हो पाता है। मूल्य के मापने में कठिनाई होती है, किस चीज़ का दाम कितना है। अब मान लीजिए आप जा रहे हैं दुकान पे और दुकान पर जाके चावल दे के गेहूँ ले रहे हैं, तो यहाँ पे आपको ये कहाँ पता चला कि तुम्हारा गेहूँ का रुपये किलो है, तो मूल्य को नहीं माप सकते हो कि कौन कितना रुपया है, तो ये दोनों आंसर सही है। चलिए, प्राथमिक अवस्था में मनुष्य का व्यापार समझिएगा किस पर आधारित था? तो ये वस्तु विनिमय पर आधारित था। एक वस्तु लेकर, रुपया किस देश की मुद्रा है? तो ये रुपया भारत, पाकिस्तान, नेपाल तीनों का है, तो ये सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विनिमय का सर्वोच्च माध्यम क्या है? विनिमय का सर्वोच्च माध्यम मुद्रा है। निम्नलिखित में से कौन विधि ग्राह्य मुद्रा है? दस रुपये का नोट विधि ग्राह्य मुद्रा है, ये तो दो दो बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आजकल मुद्रा का कौन सा रूप अधिक प्रचलित है? मुद्रा का धात्विक, सोना, पत्र मुद्रा। आजकल पत्र मुद्रा, मुद्रा माने क्या होता है? ये पैसा, नोट को कहते हैं, नोट चेक वगैरह पत्र मुद्रा है। तो आजकल यही ना ट्रेंडिंग में चल रहा है, सोना का सिक्का थोड़े चल रहा है। मुद्रा का प्राचीनतम रूप क्या है? तो पत्र मुद्रा हो जाए, सॉरी पत्र मुद्रा नहीं होगा, सबसे पुराना बोल रहा है तो धातु मुद्रा हो जाएगा, वस्तु मुद्रा हो जाएगा, सॉरी ये वस्तु मुद्रा हो जाएगा, एक वस्तु दे करके दूसरा वस्तु लेना, ठीक है। विनिमय का माध्यम क्या है? तो भाई मुद्रा विनिमय का माध्यम है, मुद्रा विनिमय, अरे यार माध्यम बोल ही दिए, मुद्रा विनिमय का क्या है? माध्यम है। विनिमय माने लेन देन करना, विनिमय माने क्या होता है? लेन देन। तो पैसा क्या है? लेन देन करने का माध्यम है कि नहीं? निम्नलिखित में से किसने कहा कि मुद्रा है जो मुद्रा का कार्य करती है? ये कोनो खास थोड़े बोला, सही बात है, पैसा है तो पैसा का काम नहीं करेगा, ठीक है। ये देखो चोट्टा हार्ट अटैक कराएगा, हट ले हट ले, ये ऐसा बात बोल दिया दिल पर लग गया, हट ले, पैसा जो पैसा का काम करता है, ऐसा भी शायरी मारता है कि मजे नहीं आता है। हर्ट ले याद रखिएगा, हर्ट यानी दिल, दिल पर लगा है ना। निम्नलिखित में से प्लास्टिक मुद्रा का रूप है। चेक प्लास्टिक का नहीं कागज का होता है, ड्राफ्ट भी कागज का होता है, ठीक है। कागजी नोट, यहाँ एटीएम कार्ड प्लास्टिक का होता है, तो ये भी मुद्रे ना है जी। किस धातु का मुद्रा के रूप में सर्वाधिक प्रयोग होता है? तो सोना और चांदी का बाप रे बहुत ज्यादा प्रयोग होता था किसी जमाने में।
एक रुपये का नोट कौन जारी करता है? तो एक रुपये का नोट केंद्रीय सरकार के वित्त विभाग जारी करता है। लेकिन सभी नोट और सब एक रुपये के नोट को छोड़ के बाकी सब note Reserve Bank of India RBI जारी करता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, यहाँ आपको लिख भी दिए हैं हम। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक युग का अर्थव्यवस्था में प्रगति का श्रेय किसे जाता है? तो ये मुद्रा को जाता है। आधुनिक युग को बनाने में मुद्रा का योगदान है। पैसा नहीं रहता तो इतना देश डेवलप होता नहीं होता, ठीक है। अब बताइए ना, जिंदगी भर हम लोग वस्तु से वस्तु खरीदते रह जाते हैं, जा करके कोई हथियार खरीदना होता हम कहेंगे सुनिए ना दस क्विंटल गेहूं ले लीजिए, एगो बड़का सा टैंकवा में से दे दीजिए हथियारवा में से, तो ये सब चीज़ें होता, बहुत दिक्कत होता। किस धुरी के चारों तरफ संपूर्ण आर्थिक विज्ञान चक्कर लगाता है भाई? तो मुद्रा के चारों ओर पूरा विज्ञान क्या कर रहा है, चक्कर लगाता है। ये बात मार्शल ने कहा था। निम्नलिखित में से साख पत्र के अंतर्गत कौन आता है? तो सब आता है ना, साख, चेक, विश्वास सब आता है, सब पैसा हो जाएगा आपका। साख का अर्थ क्या होता है? विश्वास। देखिएगा आप नोट देखें हैं तो नोट के ऊपर वाला लिखा रहता है मैं धारक को, ऐसा लिखा रहेगा नोट के कहीं ऊपर, ठीक है, पाँच सौ रुपये को तो पाँच सौ रुपये देने का वादा करता हूँ या अदा करता हूँ। देखिए वो एक विश्वास है, अगर वो विश्वास हट गया, ठीक है, जैसे मोदी जी क्या किए, पाँच सौ और हज़ार के नोट पर से विश्वास हटा दिए कि मैं इसे नहीं मानूंगा, तो विश्वास खत्म, तो विश्वास खत्म तो उस कागज़ का कोई वैल्यू अभी नहीं रह गया है, एक हज़ार और पाँच सौ वाला जो पुराना चल रहा था। तो जब तक यहाँ विश्वास है सरकार का तब तक चलेगा, तो साख एक विश्वास है, ठीक है। यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन संस्थागत वित्त साधन है? आपको पता होना चाहिए कि कर्ज देने वाली दो प्रकार की संस्थाएं होती है, एक होती है सरकारी और एक होती है गैर सरकारी, ठीक है। सरकारी में सभी बैंक आ जाएगा, और गैर सरकारी जो होता है माने प्राइवेट होता है जो आपको पैसा देता है, जैसे गांव के लोगों से ले लो, ठीक है, गांव के लोगों से ले लो तुम, रिश्तेदार, साहूकार, सेठ, ये लोग जो पैसा देता है वो गैर सरकारी, और जितना बैंक देता है वो सरकारी। बैंक ना कम पैसा का ब्याज लेता है और ई वाला लोग बड़ी ब्याज ज़्यादा लेता है। जो गाँव का रिश्तेदार वाला लोग होता है वो ब्याज क्या करता है बाबू, ज़्यादा लेता है। ये नहीं दोगे तो जेल करेगा, ये लगेगा पटक के किडनी निकाल लिया, इतना खतरनाक होता है सब, ठीक है, पचास बार कहेगा। तो यहाँ बात कर रहे हैं कि कौन सा वित्तीय संस्थागत साधन है, तो यहाँ हो जाएगा रिश्तेदार, सेठ, साहूकार, व्यापारिक, तो यहाँ पे वित्तीय की बात करें तो ये व्यापारिक बैंक हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुद्रा बाजार में किस प्रकार के ऋण लेन देन होता है? तो सुनिएगा, मुद्रा बाजार कम समय के लिए ऋण देता है, पैसा लोग कम समय के लिए देते हैं जी, लेकिन लंबा समय के लिए भारतीय मुद्रा बाजार नहीं, भारतीय पूंजी बाजार, पूंजी बड़ा होता है, ठीक है। तो भारतीय पूंजी बाजार क्या होता है, दीर्घकालीन लोन देता है। पूंजी वाला दीर्घकालीन और कम समय के लिए मुद्रा बाजार देता है, ठीक है। यहाँ लिखे होंगे जरूर, देखिए यहाँ पे पूंजी बाजार और भूमि विकास बैंक, ये दो गो है। अच्छा बताओ, मान लो कि आपका कोई जमीन रख लिया पैसा पर, ठीक है, बांधे रखा जाता है ना जी, बंधित रखा जाता है, तो भाई ज़्यादा दिन के लिए लोगे तभी ना भूमि देते हो, तो दीर्घकालीन के लिए लोन भूमि विकास बैंक और पूंजी बाजार देता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन संस्थागत भारत में मुद्रा जारी करता है? तो भारत में पैसा जारी करता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। अगला है कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? तो आरबीआई को माना जाता है। या फिर पूछ देगा कि बैंकों का बैंक, पता है आरबीआई क्या करता है? सभी बैंकों के लिए, कोई इसमें पैसा जमा नहीं होता है, सभी बैंकों के लिए नियम बना के देता है, इसलिए बैंकों का बाप होता है, बैंकों का बैंक, केंद्रीय बैंक सब RBI, reserve bank of India होता है, ये आप याद रखेंगे। जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1935 में हुआ था। और ये राष्ट्रीयकरण माने राष्ट्र ने इसे अपना घोषित कब किया? उन्नीस सौ उनचास में किया था, ठीक है। भारत की वित्तीय राजधानी मुंबई को बोला जाता है, क्या उसको बोला जाता है? मुंबई को। और सिलिकॉन सिटी किसको बोला जाता है? बेंगलोर को बोला जाता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 1935, 1 अप्रैल 1935 को हुआ था। यहाँ देखिए, कृषि एवं ग्रामीण साख की पूर्ति के लिए किस संस्था की स्थापना हुई? तो यहाँ देखिए तो नाबार्ड, कृषि और ग्रामीण साख के लिए, साख मतलब वही विश्वास जो होता है के लिए नाबार्ड की स्थापना हुई थी। इसमें गरीब द्वारा ये सब किया गया था। बिहार में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो 1975 में हुई थी, याद रखिएगा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। अगर वीडियो देखे होंगे तो सभी बैंकों को याद करने का ट्रिक, अच्छा देखिए कितना पूरा किताब मात्र एक घंटा में कंप्लीट है, और वो भी ट्रिक के साथ, आप विश्वास नहीं करेंगे तो उसको वीडियो को देखिएगा तो आपको जरूर समझ में आएगा। यहाँ देखिए इसमें देखिए अभी हाल ही फिलहाल में देखा जाए तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की संख्या एक सौ छियानवे है। अब देखिए दीर्घकालीन ऋण प्रदान करता है लंबा समय के लिए भूमि विकास बैंक करता है या पूंजी बाजार करता है, तो भूमि विकास बैंक ऑप्शन में है। व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। देखो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935, ये तो बताए ही थे आपको। सहकारिता आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो ये 1904 में प्रारंभ हुआ था, ये याद रखेंगे। स्वयं सहायता समूह के सदस्यों में सामान्यतः होती है 15 से 20 लोग स्वयं सहायता समूह होता है। जब आप बैंक से लोन नहीं लेते हैं तो आप क्या करते हैं कि सोच एक प्लानिंग बनाते हैं कि सुनिए ना, एक काम करते हैं, हम लोग 20 आदमी जुट जाते हैं, ठीक। अब 20 आदमी रोज एगो जगह पैसा जमा करेंगे, 10-10 रुपया एक हफ्ता पे रोज जमा करेंगे, तो कुछ दिन के बाद 6 महीना साल भर के बाद तो बहुत पैसा हो जाएगा, 20 आदमी जमा करेंगे तो। और जिसको ज़रूरत होगा वो पैसा इसमें से आराम से निकाल के अपना काम करेगा और फिर अपना पूरा हो जाएगा तो मात्र थोड़ा सा ब्याज देगा, जितना बैंक देता है उतना नहीं, थोड़ा सा, और फिर जमा कर देगा, यहाँ रख देगा, फिर जिसको जरूरत होगा वो ले लेगा। इस तरह से एक दूसरे का कोऑपरेट करते हैं, स्वयं को समूह बना के सहायता करते हैं, 15 से 20 लोग, इसी को स्वयं सहायता समूह कहते हैं।
ये आपको समझ में आया होगा। अगला बात करें कि किस क्षेत्र में सर्वाधिक छिपी हुई बेरोजगारी देखने को मिलता है, तो भाई बेरोजगारी सबसे ज़्यादा खेती वाले क्षेत्र में है। कितना भी कमाओगे घटा ही रहेगा कृषि किसानों का। किस योजना के अंतर्गत सरकार ने ग्रामीणों को काम के कानून अधिकार दिया है? काम करने का अधिकार मनरेगा, ऑप्शन चार भी है, संपूर्ण रोजगार गारंटी, काम करने का अधिकार मेरे को जहां तक लग रहा है ये मनरेगा होगा, नरेगा को ही मनरेगा कहते हैं। कौन गैर सरकारी है भाई? तो कौन गैर सरकारी जो सरकार का नहीं है, तो मॉल में जो पैसा आता है वो गैर सरकारी है, प्राइवेट होता है ना। जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ छियासी, सभी योजनाओं का ट्रिक आप याद कर लीजिए क्योंकि एग्जाम करीब है, थोड़ा सा लापरवाही कीजिएगा मामला गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। इस वीडियो को एक घंटा वाला संपूर्ण मैराथन इससे पहले जो अपलोड हुआ है देख लीजिए बाबू, आपको समझ में आ जाएगा। अब बात करते हैं कि मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं, तो भाई पांच गो घटक हैं, ठीक है। रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य और शिक्षा, ठीक है, ये पांच गो घटक हो गया। छः बरस से लेकर चौदह बरस के बच्चों को दी जाने वाली शिक्षा को प्राथमिक शिक्षा, ये अनिवार्य है, आपके मूल अधिकार हो चुका है कि भाई छः बरस से चौदह बरस तक फ्री में शिक्षा देना है, ठीक है। भारत सरकार ने किस प्रकार की शिक्षा को मौलिक शिक्षा घोषित किया है? प्राथमिक शिक्षा को बोला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। भारत का कौन सा शहर समुचित प्रौद्योगिकी में विश्व में अग्रणी और प्रौद्योगिकी में किस श्रेणी में आता है? बेंगलोर आता है, प्रौद्योगिकी माने टेक्नोलॉजी के में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण का क्या अर्थ है? तो ये वाला हो जाएगा आपका पूरा का पूरा व्यापार, पूंजी, तकनीक का हस्तांतरण। वैश्वीकरण का मतलब होता है कि सभी, मान लीजिए कि सब लोग अपने अपने देश में पहले खुश थे, अपने देश में चुपचाप व्यापार कर रहे थे, लेकिन सभी लोगों ने राय किया कि एक काम करते हैं, इंडिया में क्या बन रहा है ये भाई दूसरे देश में नहीं पहुंच पा रहा है, दूसरे देश में क्या बन रहा है ये दूसरे देश में नहीं पहुंच रहा है, तो उसके लिए एक बाजार बना दिया सभी देश में, सभी देश के लोग अपना यहाँ के बाजार करेंगे। मान लीजिए इंडिया का सामान दूसरा ले जाएगा, दूसरे जगह का सामान इंडिया ले जाएगा, तो इस तरह से सब विश्व के सभी सामान हर जगह पहुंच जाएगा, ठीक है। इसी को कहते हैं क्या, वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका आंसर कौन हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन है, भूमंडलीकरण को क्या कहते हैं, वैश्वीकरण को क्या कहते हैं? तो भूमंडलीकरण कहते हैं, ये तो हम ऐसे ही बोल दे रहे हैं। चलिए क्वेश्चन को समझिए, थोड़ा जूम करने दीजिए, हो गया। वैश्वीकरण का सबसे नकारात्मक प्रभाव किस क्षेत्र पर देखा गया है? तो वैश्वीकरण का सबसे नकारात्मक माने अब मान लीजिए कि विश्व का बहुत सारा ऐसा सामान जो इंडिया में आ गया है, तो भाई इस पर कुछ बुरा प्रभाव पड़ा है, तो पता है सबसे ज़्यादा खेती पर। अब खेती का बना हुआ चीज़, किसानों द्वारा बनाया गया चीज़ों को कोई नहीं खरीदता है, और सब कोई देखना मशीन से बनी हुई चीज़ों को खरीदता है, तो इस पर बहुत ज़्यादा गहरा प्रभाव पड़ा है। एल अब एलपीजी का मतलब लिक्विड पेट्रोलियम गैस मत समझिएगा, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, यानी कि उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण इसको बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, थोड़ा सा इसको जूम आउट करते हैं फिर से समझिए। किस वस्तु के ग्राहक जो वस्तु एवं सेवाओं का उपयोग करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें उपभोक्ता कहा जाता है। उपभोक्ता माने ग्राहक, जो वह ग्राहक नहीं बोला जाता है, जो वस्तु को खरीद ले उसे क्या कहते हैं? ग्राहक या उपभोक्ता कहते हैं। उपभोक्ता जागरण के लिए क्या नारा है भाई सबसे प्रचलित? जागो ग्राहक जागो, सब है लेकिन ये वाला सबसे महत्वपूर्ण है, जागो ग्राहक जागो, ठीक है। यहाँ देखिए, कृषि उपभोक्ताओं के मानवीकरण के लिए किस मानक का प्रयोग किया जाता है? तो ये एक मार्क का। और एक और बात बता दें, देखिए जितना भी खाने वाला सामान होता है ना उस पर एक मार्क का सिंबल होता है। और सोना पर पता है किसका होता है? सोना पर आपका होता है हॉल मार्क का सिंबल। किस पर? हॉल मार्क का सिंबल। और कौन वस्तु असली है कौन डुप्लीकेट है उसमें I S I वाला मार्का रहता है। यहाँ देखिए, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, तो सुनिए, भारत में मनाया गया था, मनाया जाता है 24 दिसंबर, लेकिन पूरे विश्व में 15 मार्च को, ठीक है। तो भारत में बोलेगा तबे लिखिएगा 24 दिसंबर, अगर ये भारत हटा दे खाली राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस तो 15 मार्च को आप मारेंगे, ठीक, ठीक है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986, आपको पता होना चाहिए कि उपभोक्ता यानी ग्राहकों को भी लूटा जाता है। देखना दुकानदार कभी कम तौल देगा, ठीक है, कभी सामान डुप्लीकेट देगा, तो अपने अधिकारों के रक्षा के लिए 1986 में कानून बना है, ठीक है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम बना है, जो केवल निजी वस्तुओं के लिए है नहीं, केवल निजी क्षेत्रों के लिए है, केवल सार्वजनिक क्षेत्रों के लिए, इस सब के लिए है, ठीक है, उपयुक्त सभी हो जाएगा। उपभोक्ता अगर परेशान है ग्राहक कि भाई हमारा दुकानदार हमको बहुत लूटता है, तो इसके लिए नंबर है हेल्पलाइन नंबर अठारह सौ ग्यारह चार हज़ार, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, भारतीय, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? 1986 में हुई, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इस S I, I S I का प्रतीक हमारी रक्षा करती है। आप बताइए I S I किस पर लिखा रहता है? जो वस्तु असली है कि नकली है, शुद्ध वस्तु को, तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम अगर इसके अनुसार कोई ग्राहक आपको लूट रहा है तो धारा 6 के अनुसार उसको सजा सुनाया जा सकता है। 6 के अनुसार उसका छक्का छुड़ाया जाता है। खाद्य सामग्री, खाने वाला सामान पर एक मार्क होता है, एक माने अंडा होता है, तो अंडा खाते हो ना, तो खाने वाले सामान पर क्या होता है? एक मार्क होता है, ये आप याद रखें। निम्नलिखित में से यहाँ पे कौन भोज्य पदार्थ की शुरुआत शुद्धता की गारंटी देता है। तो भाई एक मार्क रहेगा तो भाई भोजन शुद्ध है तो एक मार्क आपका समझ जाए, क्योंकि भोजन खाने वाला चीज़ होता है और एक भी खाने वाला चीज़ है। हाँ, स्वर्ण, स्वर्ण भूषण यानी कि स्वर्ण भूषण यानी कि सोना पर सोना की शुद्धता को जांच अगर करना हो बाबू तो उस पर हॉल मार्क देखते हैं। क्या देखते हैं? हॉल मार्क देखते हैं। यदि किसी वस्तु या सेवा का मूल्य 20 लाख से कम हो, मान लीजिए कि आप कोनो सामान खरीदे 20 लाख से कम है अगर, ठीक है, 20 लाख रुपये बाप बहुत होता है, तो आपका उसमें अगर घोटाला लग रहा है तो आप किससे शिकायत करेंगे? आप करेंगे जिला फोरम में, ठीक है। इसीलिए अब शिकायत कोई नहीं कर पाता है भाई। हम लोगों के यहाँ छोटा मोटा दुकान लूटता है, 20 लाख देखे हुए भाई हम लोग गरीब आदमी। भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया? 2005 में सूचना का अधिकार अधिनियम पारित हुआ था। तो उम्मीद करते हैं कि पूरा का पूरा लेसन समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो एक बार मैराथन का एक घंटा में पूरा Economics कंप्लीट, ठीक है। आप जा करके पूरा हिस्ट्री का मैराथन, ज्योग्राफी का मैराथन, ये हो गया Economics का मैराथन, इसके बाद होने वाला है आपका सिविक्स का मैराथन, और हर मैराथन के बाद इसका संपूर्ण ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो पूरा का पूरा आप देखिए बाबू और कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है, ठीक है, ताकि हर एक सब्जेक्ट की तैयारी बाबू पाँच दिन में भी संपूर्ण तैयारी हो सकता है पांच सब्जेक्ट का, ठीक है, क्यों नहीं हो सकता है। बस आप तैयार रहें और बस कोऑपरेट करते रहें। तो बने रहिए Gyapan Academy के साथ, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।